जी बेटा 2004 की करेक्शन आज हमने करनी है। बहुत इजी है। सो वन बाय वन हम स्टार्ट करते हैं। अच्छा, इसमें जो पहले नंबर पर दिया गया है, सबसे पहले है passing through ten different cities. ठीक है, passing through ten different cities, मैंने इसको हाईलाइट भी किया हुआ है। अच्छा, cities Karachi is the most active. पहली चीज इसमें आपने ये सारा जो है वो री अरेंजमेंट ऑफ सेंटेंस आपने करना है, स्ट्रक्चर इसका रीअरेंजमेंट करना है, इसमें कोई वर्ड्स हैं जो ऐड करने हैं क्योंकि ये प्रॉपर सेंस नहीं बना रहा। Passing through ten different cities, Karachi is the most active, ठीक है, ये प्रॉपर सेंस नहीं बना रहा। एक तो हम इसमें वर्ड वाइल का यूज करेंगे क्योंकि वाइल जो है वो आ, एक वो मोमेंट को शो करता है, एक शो करता है कि जब हमने किसी चीज को कंपेयर करके किसी चीज को बताना हो, आ, किसी चीज की क्वालिटी बतानी हो, तो उसमें फिर हम वाइल का यूज करते हैं। तो इसमें दूसरा हेल्पिंग Verb में भी यहाँ पर मसला है। और क्या करेंगे हम लोग, पहले तो इसमें यहाँ पे वर्ड पहले वाइल लगाएंगे और पी का जो है वो स्मॉल वर्ड यूज करेंगे, जो है वो लेटर स्मॉल कर देंगे, यहाँ पे कैपिटल है क्योंकि स्टार्ट पे यूज हुआ हुआ है। तो क्या होगा कि passing through ten different cities Karachi is the most active. तो क्या इसको करेक्ट करेंगे, वाइल पासिंग थ्रू, यानी जब मैं गुजर रहा था थ्रू टेन डिफरेंट सिटीज के, I found मैंने पाया कराची को वाज द मोस्ट एक्टिव, एक मोस्ट एक्टिव सिटी। ठीक है, तो ये पास्ट की यहाँ पर बात हो रही है, तो पास्ट के लिए हम लोग टाइम को शो करने के लिए, मोमेंट को शो करने के लिए वाइल का यूज करते हैं। Past is always followed by past. तो इस तरह से आपने रीअरेंजमेंट ऑफ स्ट्रक्चर करनी है, इस बात का आप लोगों ने ख्याल रखना है। दूसरे चीज पर हमने करना है, he was laid up for six weeks with two broken ribs. अब इसमें जो मसला है वो यहाँ पर है, ले लेड जो है वो सेकंड फॉर्म है लेइंग की। ठीक है, अब चूंकि यहाँ पे सेकंड फॉर्म नहीं आती, वाज हेल्पिंग Verb के बाद वाज है पास्ट कंटिन्यूस टेंस, उसके बाद हमेशा हेल्पिंग Verb ले यूज होता है, ले के साथ I N G लगेगा, तो ये क्या हो जाएगा, he was laying up for six weeks with two broken ribs. तो सिंपली आपने जो है वो ले यूज करना है क्योंकि लेड जो है सेकंड फॉर्म ऑफ ले है। ठीक है, अच्छा उसके बाद थर्ड है someone showed the visitor in the room. अच्छा इसमें दो चीजें हैं, एक इशू शो में भी है, Verb में भी है, आप यहाँ पे Verb भी सूटेबल लगा सकते हो, और दूसरा रीअरेंजमेंट ऑफ सेंटेंस भी है, एरर है इन द सेंटेंस स्ट्रक्चर के अंदर मैंने रूल में लिखा हुआ है। ठीक है, तो आपने क्या करना है, आपने समवन आप बता दें लीड कर लें या शॉर्ट भी अगर आप रखना चाहते हैं तो आप रख लें, लेकिन कुछ लोगों ने लीड भी इसको जो है वो किया हुआ है। मैंने जो पास्ट अपने बच्चों की असाइनमेंट चेक की थी तो उनमें वो भी ठीक है, लेकिन अगर आप इसको शो कर देंगे, शॉर्ट कर देंगे तो वो भी that the best. लेकिन बाकी जो चीज़ है वो डायरेक्शन को शो करना है, तो इसमें सेंटेंस स्ट्रक्चर है showed the room to the visitor, ना कि the visitor in the room. वो विजिटर्स को रूम में लेके नहीं गया बल्कि उसको जो विजिटर्स है उनको रूम दिखाया है, तो showed the room to the visitors, ठीक है, ये करेक्ट आएगा। अच्छा, उसके बाद है अनटिल, फोर्थ नंबर पर है until you remain idle you make you will make no progress. पहली चीज जो मैंने आपको पीछे भी बताया था, जो अनटिल और अनलेस है ना, वो आपने इसका यूज अच्छे से सीखना है, वो है नेगेटिविटी को शो करते हैं, उनके साथ अनदर नो नहीं आना। या तो आप यहाँ से अगर अंटिल नहीं हटाते तो यहाँ से आप नो हटा दें, you until you remain idle you will make progress, ठीक है। अच्छा, ये कोई अच्छी सेंस, अच्छा एक्सप्रेशन नहीं बनाता, तो यहाँ पे आप नो को हटाने की बजाय आप अंटिल को हटा दें, ठीक है, आप अंटिल की जगह पे एज लॉन्ग एज लगा देंगे तो ये अच्छा एक्सप्रेशन बन जाएगा, as long as you remain idle you will make no progress, ठीक है। तो ये एक बेटर एक्सप्रेशन है, तो जितना अच्छा एक्सप्रेशन आप यूज कर सकें आपने यूज करना है। अच्छा, उसके बाद है it is very wrong to be devoted to lying and cheating. अच्छा, यहाँ पे एरर्स हैं। पहली चीज वेरी, कुछ ये वेरी जो है वो Adverb है, वो सॉरी जो है वो Adverb भी है, और ये रॉन्ग से पहले कुछ लोग यहाँ पे मच लगाते हैं, मच लगा के इसको ठीक कर देते हैं, लेकिन कुछ ये वर्ड है डिवोट, तो उसके बाद हमेशा रिफ्लेक्सिव जो है वो प्रोनाउन लाजमी आता है, ठीक है। अ, एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे ये रिफ्लेक्टिव लिखा गया है, यहाँ पे हमने इसको रिफ्लेक्सिव करना है, ठीक है। तो यहाँ पे रिफ्लेक्ट, ठीक है। अच्छा, तो ये आएगा correction, it is much wrong भी आप कर सकते हो, much, it is much wrong to devote himself, sorry oneself to lying and cheating, ठीक है। तो डिवोट के बाद आपने रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन लाजमी लगाना होता है, तो ये भी ये आपने करना है और उसके बाद आपने मच लगाना है। ठहरे एक मिनट, मैं इसको भी करेक्ट कर देती हूँ, ठीक हो गया। अच्छा, अब ये इसकी करेक्शन है, it is much wrong to devote oneself to lying and cheating, क्योंकि कुछ वर्ड्स ऐसे हैं उनके बाद रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन जरूर आता है। पिछली करेक्शन में भी मैंने आपको बताया था, जैसे अवेल लफ्ज आया हुआ था तो उसके बाद अवेल वो अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट कोई भी रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन लगना था। अच्छा, सिक्स नंबर पर है he told me that he is waiting for me since a long. यहाँ पे प्रॉपर यूज ऑफ सिंस होगा और दूसरा प्रॉपर हमने इसको correct use of indirect form use करनी है। तो he told me that he has been waiting for me for a long time आएगा। ये तो डायरेक्ट एंड डायरेक्ट आपको अगर अच्छे से आते हैं तो ये इसको आप इजीली कर लोगे, क्योंकि एग्जामिनर सिर्फ आपकी कॉमन सेंस चेक करता है। अच्छा, the house stood up in the dull street because of its red डोर, ये इसमें जो एरर है वो एक्सप्रेशन के अंदर है, रीअरेंजमेंट आपने सेंटेंस करना है ताकि आर्गूमेंट हमें अच्छे मिल सके। तो यहाँ पे जो प्रॉब्लम है वो एक्सप्रेशन के अंदर है। The house stood up dull in the street because of its red door, ना कि ये डल स्ट्रीट में खड़ा था, बल्कि ये स्ट्रीट में अपने रेड कलर्स की वजह से डल लग रहा था, ठीक है। अच्छा, he brought the article to the market which he wanted to sell. Again जो इनकरेक्ट यूज ऑफ आर्गूमेंट है तो उसको हमने करेक्ट यूज ऑफ आर्गूमेंट करना है। He brought the article which he wanted to sell to the market, ठीक है। मोस्ट इजी थे। फोकस जो आप लोगों ने करना है बेटा वो आपने इसमें करना है, आपने अनलेस एंड अनटिल का यूज अच्छे से करना है, आपने फॉर्म ऑफ Verb का यूज आपको अच्छे से पता हो, आपको आर्गुमेंट अच्छे से यूज करने आते हो और सेंटेंस स्ट्रक्चर आपको अच्छे से आता हो, ठीक है। तो आप जो है वो काफी सारी चीजें हैं जो कि इसी वजह से आप जो है वो करेक्शन नहीं कर पाते हैं। तो ये सेंटेंस करेक्शन था सिंपली, और इसमें कोई भी ऐसा डिफिकल्ट नहीं था। लेकिन फिर भी अगर आपको कोई लगता है कि कोई एक सेंटेंस है मैंने करेक्टली जो उसको नहीं किया, तो आपने मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना है। इससे क्या होती है, मेरी हौसला अफजाई भी होती है और मुझे मज़ीद जो है वो because I am still student, तो uh, जो है वो मुझे खुद को भी सीखने को बहुत कुछ मिलता है। तो आप लोगों ने लाजमी मुझे बताना है। जज़ाकल्लाह, स्टे ब्लेस्ड। नेक्स्ट इंशाल्लाह 2005 के साथ मिलते हैं। <clears throat>